एक गांव में एक ब्राह्मण रहता था। वो घर घर जाकर भिक्षा मांगता और भिक्षा में प्राप्त अन्न से अपना जीवन निर्वाह किया करता था। भिक्षा में प्रायः उसे गेहूं का आटा मिलता था। उसमें से वो थोड़ा भाग खाता और शेष को एक घड़े में भरकर घड़े को रस्सी की सहायता से एक खूंटी पर टांग दिया करता था। वह खूंटी पर लटके घड़े के नीचे ही अपनी खाट लगाकर सोया करता था। खाट पर लेटे लेटे वो तब तक उस घड़े को देखता रहता था जब तक उसे नींद नहीं आ जाती थी। एक रात वो सोते सोते सपना देखने लगा। सपने में उसने देखा कि उसका घड़ा गेहूं के आटे से पूरा भर गया है। वो अकाल का समय है। इस अवसर का लाभ उठाकर उसने अपना गेहूं का आटा अच्छे दाम में बेचकर कुछ धन कमा लिया है। उस धन से उसने दो बकरियां खरीद ली हैं। धीरे धीरे बकरियों की संख्या बढ़ने लगी है और उसके पास बकरियों का झुंड हो गया है। बकरियों को बेचकर उसने दो गाय खरीद ली है और गाय का दूध बेचने लगा है। दूध बेचकर हुए लाभ से उसने कुछ भैंस खरीद ली है, फिर कुछ घोड़े। उसने घोड़ों का व्यवसाय प्रारंभ कर लिया है, जो दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की कर रहा है। उसके पास धन धान्य की कोई कमी नहीं रह गई है। वो एक आलीशान कोठी का मालिक है और गांव का एक धनवान सेठ बन गया है। गांव के लोग उसका बहुत सम्मान करते हैं और हर कोई उससे अपनी रूपवती कन्या का विवाह करने आतुर है। एक रूपवती ब्राह्मण कन्या देखकर उसने विवाह कर लिया है और सुखी जीवन व्यतीत कर रहा है। विवाह उपरांत उसे पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई है, जिसका नाम उसने सोमशर्मा रखा है। सोमशर्मा एक चंचल बालक है। उसकी बाल सुलभ क्रीड़ाएं देखते बनती हैं। एक दिन वो घुड़साल की दीवार पर बैठा अपने पुत्र सोमशर्मा की बाल क्रीड़ा देख रहा है। तभी सोमशर्मा अपनी मां की गोद से उतरकर उसकी ओर आने लगा है। ये देख वो क्रोध में आ गया है और अपने पत्नी पर चिल्ला रहा है, अपने बच्चे को संभाल। किंतु घरेलू कार्य में व्यस्त होने के कारण उसकी पत्नी उसकी बातों पर ध्यान नहीं दे रही है। ये देख क्रोधवश वह उसे पैर से मार रहा है। सपने में ही ब्राह्मण अपना पैर चलाने लगा। ज्यों ही उसने अपना पैर ऊपर उठाया, वो खूंटी में बंधे घड़े को जाकर लगा और घड़ा फूट गया। घड़ा चकनाचूर हो गया और गेहूं का आटा जमीन में बिखर गया। ब्राह्मण ने सपने में जो हवाई किले बनाए थे, वो भी टूटकर बिखर गए।